डियर स्टूडेंट्स, आप पढ़ रहे हैं study 68 YouTube channel by Jivan Lal Maurya sir के माध्यम से। आज आप साइंस के और General Science के और प्रश्नों को पढ़ने वाले हैं। इसमें आपको 45 क्वेश्चंस बताए गए हैं। तो देखिए आपके क्वेश्चंस हैं। आपका पहला क्वेश्चन है, सौरमंडल में कुल कितने ग्रह हैं? तो इसका उत्तर है सौरमंडल में कुल 8 ग्रह हैं। दूसरा क्वेश्चन, सूर्य के चारों ओर घूमने वाले पिंड को क्या कहते हैं? सूर्य के चारों ओर घूमने वाले पिंड को ग्रह कहते हैं। किसी ग्रह के चारों ओर घूमने वाले पिंड को क्या कहते हैं? तो ग्रह के चारों ओर घूमने वाले पिंडों को हम उपग्रह कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, ग्रहों की गति के नियम का पता किसने लगाया? तो ग्रहों की गति के नियम का पता केपलर ने लगाया। अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल हैं? अंतरिक्ष में कुल नवासी, एट्टी नाइन तारामंडल हैं। इसके बाद आपका छठवां क्वेश्चन, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है। सौरमंडल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? सौरमंडल का जन्मदाता सूर्य को कहा जाता है। कौन से ग्रह सूर्य के चारों ओर दक्षिणावर्त घूमते हैं? तो शुक्र व अरुण ये सूर्य के चारों ओर दक्षिणावर्त दिशा में गति करते हैं। निक्स ओलंपिया कोलंबस पर्वत किस ग्रह पर है? तो यह पर्वत मंगल ग्रह पर स्थित है। ब्रह्मांड में विस्फोटी तारामंडल, विस्फोटी तारा क्या कहलाता है? तो विस्फोटी तारा ये अभिनव तारा कहलाता है। इसके बाद आपका ग्यारहवां क्वेश्चन, सौरमंडल की खोज किसने की? सौरमंडल की खोज कापरनिक्स, कापरनिकस ने की थी। प्राचीन भारतीय सूर्य को क्या मानते थे? प्राचीन भारतीय सूर्य को ग्रह मानते थे। सूर्य कौन सी गैस का गोला है? तो सूर्य जो है हाइड्रोजन व हीलियम गैस का गोला है। सूर्य के मध्य भाग को क्या कहते हैं? सूर्य के मध्य भाग को प्रकाश मंडल कहते हैं। किस देश में अरात्रि को सूर्य दिखाई देता है? अरात्रि नहीं, अर्धरात्रि को। किस देश में अर्धरात्रि को सूर्य दिखाई देता है? तो नॉर्वे में अर्धरात्रि को सूर्य दिखाई देता है। इसके बाद सोलहवां क्वेश्चन है, सूर्य से ग्रह की दूरी को क्या कहा जाता है? सूर्य से ग्रह की दूरी को उपसौर कहा जाता है।
सूर्य के धरातल का तापमान लगभग कितना है? तो सूर्य के धरातल का तापमान 6000 अंश सेल्सियस है। मध्य रात्रि का सूर्य किस क्षेत्र में दिखाई देता है? मध्य रात्रि का सूर्य अंट आर्कटिक क्षेत्र में आर्कटिक क्षेत्र में दिखाई देता है। सूर्य के रासायनिक संगठन में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना है? तो सूर्य के रासायनिक संगठन में इकहत्तर प्रतिशत हाइड्रोजन उपस्थित होता है। कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे निकट है? बुध ग्रह सूर्य के सबसे निकट होता है। अगला क्वेश्चन है, बुध ग्रह सूर्य का एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? तो बुध ग्रह यह सूर्य का एक चक्कर लगाने में 28 दिन लेता है। सूर्य से सबसे दूर कौन सा ग्रह है? तो दूरी के अनुसार वरुण जो है सबसे दूर स्थित ग्रह है। कौन से ग्रह जिनके उपग्रह नहीं हैं? बुध व शुक्र के एक भी उपग्रह नहीं हैं। कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है? तो बुध सूर्य का चक्कर सबसे कम समय अर्थात अट्ठासी दिन में लगाता है। किस ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है? शुक्र को पृथ्वी की बहन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस ग्रह पर जीव रहते हैं? तो पृथ्वी एक ऐसा ग्रह है जहाँ पर जीवन संभव है, जहाँ पे जीव रहते हैं। पृथ्वी का उपग्रह, पृथ्वी का पृथ्वी का केवल एक ही उपग्रह चंद्रमा है। पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर कितने दिन में लगाती है? तो पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर तीन सौ पैंसठ दिन, पाँच घंटा, अड़तालीस मिनट, छियालीस सेकंड में लगाती है। पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहा जाता है? पृथ्वी को नीला ग्रह इसलिए कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी पर जल की उपस्थिति है, यानी जल की उपस्थिति के कारण इसे नीला ग्रह कहा जाता है। किस उपग्रह को जीवाश्म ग्रह कहा जाता है? चंद्रमा को। चंद्रमा एक ऐसा उपग्रह है जिसे जीवाश्म ग्रह कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा क्या है? तो चंद्रमा यह पृथ्वी का एक मात्र उपग्रह है। पृथ्वी से चंद्रमा का कितना भाग देख सकते हैं? पृथ्वी से चंद्र चंद्रमा का सत्तावन प्रतिशत भाग देख सकते हैं। उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कौन सा है? 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। किस तिथि को रात दिन बराबर होते हैं? तो 21 मार्च व 22 सितंबर को दिन व रात बराबर होते हैं। सूर्य द्वारा ऊर्जा देते रहने का समय कितना है? तो ऊर्जा देते रहने का समय यह एक हज़ार ग्यारह वर्ष है। एक हज़ार ग्यारह वर्षों तक यह सूर्य ऊर्जा देते, देता रहेगा। इसके बाद का प्रश्न है, सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी कौन सा है? सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी ओलिम्पस मेसी है। अरुण ग्रह की खोज कब हुई? सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में अरुण ग्रह की खोज हुई। पृथ्वी द्वारा सूर्य की एक परिक्रमा को क्या कहते हैं? पृथ्वी द्वारा सूर्य की एक परिक्रमा को सौर वर्ष कहते हैं। पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन का क्या कारण है? पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन का कारण अक्ष पर झुकी होने के कारण है, क्योंकि पृथ्वी जो है यह अक्षों पर झुकी हुई है। प्लूटो ग्रह की मान्यता कब समाप्त की गई? तो प्लूटो ग्रह की मान्यता 24 अगस्त 2006 को समाप्त कर दी गई। चंद्रमा पृथ्वी की एक परिक्रमा कितने समय में लगाता है? तो चंद्रमा जो है यह पृथ्वी की एक परिक्रमा 27 दिन आठ घंटे में लगाता है। ज्वार भाटा की स्थिति में सबसे अधिक प्रभाव किसका होता है? तो ज्वार भाटा की स्थिति में सबसे अधिक प्रभाव चंद्रमा को होता है। ज्वार भाटा किसे कहते हैं? सूर्य व चंद्रमा के अपकेंद्र व आकर्षण बल के कारण ज्वार भाटा उत्पन्न होता है। चंद्र ग्रहण कब होता है? तो पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण होता है। सूर्य ग्रहण कब होता है? अमावस्या को सूर्य ग्रहण होता है। तो आज आपने ये 45 क्वेश्चंस 45 क्वेश्चंस आपने पढ़ा और इसके बाद आपको General Science के और क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you, take care, good bye.